All the world is a stage and all the men and women merely players. William Shakespeare का चस्पा ये कोट उनके एक नाटक एज यू लाइक इट के एक मोनोलॉग की शुरुआती लाइन है। अब इन लाइनों को जिंदा होते देखिए। साल 2015 भारत से सुदूर यूरोप के एक देश Ukraine की बात है। देश अभी अभी एक बड़ी क्रांति से गुजरा है, जमीन पर, सच्चाई में, लेकिन टीवी है कि सुरखाब के पर लगाए हुए है। वही पुरानी कहानियां दोहराई जा रही हैं। ऐसे में एक निर्माता को सूझती है कि जरा असलियत वाला नाटक बनाया जाए। पिछले साल हुई क्रांति भ्रष्टाचार के खिलाफ पैदा हुई थी, सो नाटक की थीम भी कुछ उसी ढर्रे पर बनाई गई। नाटक की कहानी कुछ यूं थी। एक स्कूल टीचर स्कूल में व्याप्त भ्रष्टाचार को लेकर एक स्पीच देता है और स्पीच वायरल हो जाती है। बीच के स्टेप्स को छोड़ दे तो गेस कर सकते हैं कि कहानी में आगे क्या हुआ होगा। टीचर जनता में इतना लोकप्रिय हो जाता है कि चुनाव में दावेदारी पेश कर देता है। चुनाव होते हैं, टीचर जीत जाता है और देश का राष्ट्रपति चुन लिया जाता है और फिर देश दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करने लगता है। देसी रेफरेंस के लिए अनिल कपूर की फिल्म नायक को आप याद कर सकते हैं। नाटक का पात्र खेलते खेलते अपने राम भूल जाते हैं कि यह सिर्फ पात्र था। नाटक असलियत पर हावी होने लगता है। साल 2018 में Ukraine में एक नई पार्टी का उदय होता है। नाम था सर्वेंट ऑफ द पीपल। कहां से आया ये नाम? दरअसल सर्वेंट ऑफ द पीपल उसी नाटक का नाम था जिसकी चर्चा हमने अभी अभी की थी। साल 2015 से 2019 तक ये नाटक Ukraine में धूमधाम से चला। इतना चला कि इसके मुख्य पात्र निभाने वाले एक्टर ने असली चुनाव में खड़े होने का मन बना लिया। असलियत में भी नाटक वाली कहानी दोहराई गई। सर्वेंट ऑफ द पीपल ने चुनाव जीता और राष्ट्रपति बने वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की। शुरुआत में तो सब कुछ जैसा कहते हैं हंकी डोरी रहा, लेकिन फिर असलियत जोर पकड़ने लगी। वो साल दूसरा था, ये साल दूसरा है कि तर्ज पर 2019 से 2022 तक आते आते यूक्रेन युद्ध के मुहाने पर खड़ा हो गया है और देश की डोर एक ऐसे राष्ट्रपति के हाथ में है जिसने कभी सत्ता या प्रशासन का अनुभव नहीं रहा है। यूं तो कभी स्टैंड अप कॉमेडियन रहे ज़ेलेंस्की ने लॉ की डिग्री भी हासिल की है, लेकिन अब पुतिन के सामने ना वो कोई जिरह कर पा रहे हैं और ना ही ये कोई नाटक है जहां सुखांत होने की गारंटी हो। Ukraine पर युद्ध के बादल छाए हैं। हमेशा की तरह इस पिच पर भी फ्रंट फुट पर America है। नाटो की कुछ टुकड़ियां Ukraine में तैनात हो सकती हैं और पर्दे से पीछे के पीछे से और आने की संभावना भी है। ऐसे में ज़ेलेंस्की अलग ही तुरतुरी बजा रहे हैं। उनका कहना है, हमें किसी और देश का कोई सैनिक अपनी जमीन पर लड़ने के लिए नहीं चाहिए। ज़ेलेंस्की को डर है कि दूसरे देश के सैनिक आए तो रूस को हमले का बहाना मिल जाएगा। फ्रांस सहित कई देशों ने ट्रेनिंग देने के लिए अपनी सेना को Ukraine भेजा था, वो अब पीछे हट रहे हैं। लेकिन ज़ेलेंस्की कह रहे हैं, ठहरो भाई, सब कुछ मत ले जाओ, सैनिकों के अलावा हमें और सभी कुछ चाहिए, हथियार, पैसा, सब कुछ सिवाय सैनिकों के।
दुनिया का सुपरमैन बना फिरता अमेरिका भी मदद करने की हालत में नहीं है। अभी बस बयान पर बयान चल रहे हैं। पुतिन मौका तलाश रहे हैं और इस पूरी कवायद में एक नया शब्द जुड़ गया है, false flag operation. क्या होता है ये? युद्ध को लेकर अमेरिका की चेतावनी में कितना दम है? युद्ध से पहले पुतिन किसकी बाट जो रहे हैं, जानेंगे आज के एपिसोड में। नमस्ते, मेरा नाम प्रतीक्षा है और आप देख रहे हैं Lallantop का इंटरनेशनल प्रसंगों से जुड़ा डेली बुलेटिन दुनियादारी।
Association with Kutumb app.
1990 का साल सोवियत संघ का विघटन हुआ। Ukraine के पास तब दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा हथियारों का जखीरा था। तब Ukraine को लगा मॉस्को तो पुराना साथी है, उससे अदावत कैसी, इसलिए Ukraine ने अपने न्यूक्लियर जखीरे का अधिकतर हिस्सा रूस को दे दिया। बदले में क्या मिला? गारंटी इस बात की कि रूस कभी Ukraine पर हमला नहीं करेगा। पूर्वी Ukraine में दो इलाके हैं, डॉनबॉस और Crimea. Crimea को 2014 में रूस ने Ukraine से अलग कर दिया था और यही कोशिश अब वो डॉनबॉस के साथ कर रहा है। बहरहाल उन्नीस सौ इक्यानवे में जब Ukraine में रेफरेंडम हुआ तो दो इलाकों का बड़ा महत्व था, क्योंकि यहाँ रशियन भाषा बोलने वाले लोगों की एक बड़ी संख्या थी जो सोवियत संघ से हमदर्दी रखते थे। तब डॉनबॉस इलाके के तिरासी फीसद और Crimea के चौवन फीसद लोगों ने वोट किया कि Ukraine यूएसएसआर से अलग हो जाए। लगा सब कुछ चंगा हो गया है। लेकिन फिर रूस की पॉलिटिक्स में एंट्री हुई व्लादिमीर पुतिन की, जो शुरुआत से ही Ukraine पर गिद्ध दृष्टि बनाए हुए थे। साल 2013 के आखिरी महीनों की बात है, तब Ukraine के राष्ट्रपति थे Viktor Yanukovych. Ukraine European Union में शामिल होना चाहता था, इसके लिए कुछ कागजात पर दस्तखत होने थे। ऐन मौके पर राष्ट्रपति यानकोविच ने साइन करने से मना कर दिया। इसके बजाय उन्होंने रूस से कर्ज ले लिया। पहला सवाल तो ये कि Ukraine यूरोपियन यूनियन में क्यों शामिल होना चाहता था। इसका कारण था, बल्कि कहना चाहिए कारण है, ओलिगार्की, यानी देश के चंद अमीर लोगों ने Ukraine की पूरी संपदा पर कब्जा किया हुआ है। ये समूह Kremlin के संपर्क में रहता है और इससे रूस के ओलिगार्क भी अपना हिस्सा पाते रहते हैं। Ukraine की जनता चाहती है कि Ukraine में यूरोपियन मॉडल आ जाए, एक मजबूत लोकतंत्र बने और देश की तरक्की हो सके। लेकिन ये बात रूस के हितों के खिलाफ थी, क्योंकि सामरिक दृष्टि से Ukraine का रूस के लिए बड़ा महत्व है, खासकर Crimea का। रूस इस इलाके के जरिए तुर्की, बुल्गारिया और रोमानिया जैसे देशों पर अपना प्रभाव जमाए रखता है। 2008 में जॉर्जिया के साथ लड़ाई में रूस ने इस इलाके को बफर जोन के तौर पर इस्तेमाल किया था। इस इलाके से उसे सीरिया में असद सरकार को मदद, मदद पहुंचाने में भी आसानी रहती है। इसी कारण रूस Crimea में अपने डिफेंस सिस्टम को और विस्तार देने में लगा रहता है।
Ukraine में रूस की दिलचस्पी की एक बड़ी वजह है ब्लैक सी में मौजूद प्राकृतिक संसाधन। यहाँ नेचुरल गैस और तेल का अथाह भंडार है, अरबों खरबों की कीमत का, जिसके कारण Ukraine में ओलिगार्की पनपी और भ्रष्टाचार का एक बड़ा खेल खेला गया। बहरहाल आगे बढ़ते हैं। साल 2013 में जब राष्ट्रपति यानकोविच ने यूरोपियन यूनियन के साथ समझौते से इनकार किया तो उनके इस फैसले के खिलाफ प्रोटेस्ट शुरू हो गया। Ukraine की राजधानी है कीव। शहर के यूरो स्क्वायर पर लोग जम गए। वो राष्ट्रपति का इस्तीफा मांग रहे थे। नवंबर 2013 में शुरू हुआ प्रोटेस्ट फरवरी 2014 तक चला। उस दिन यानकोविच देश छोड़कर भाग गए। उन्होंने बाद में रूस में शरण ली। इधर रूस को लगा कि उसका बना बनाया खेल खराब हो रहा है, तो उसने Crimea को हड़पने की मंशा बनाई, वहां के विद्रोही गुटों को मदद पहुंचाई और जब उससे भी बात नहीं बनी तो अपनी सेना भी उतार दी। Ukraine इस हमले का जवाब नहीं दे पाया। रूस ने बड़ी आसानी से Crimea पर कब्जा कर लिया। रूस ने Crimea में अपनी निगरानी में जनमत संग्रह करवाया और कथित तौर पर वैध तरीके से Crimea को अपने मिल, अपने में मिलाने का ऐलान कर दिया। 18 मार्च 2014 को रूस ने रिपब्लिक ऑफ Crimea और सेवेस्तोपोल को रूस का प्रांत घोषित कर दिया। Ukraine इससे नाराज हुआ, लेकिन वो अकेले रूस से निपट नहीं सकता था। उसने यूरोपियन यूनियन और दूसरे विकसित देशों से मदद मांगी। मदद के तौर पर आई निंदा। Ukraine के दोस्तों ने जनमत संग्रह को अवैध बताया। आरोप लगा कि वोटिंग रूसी सेना की निगरानी में हुई। यूरोपियन यूनियन ने कुछ प्रतिबंध भी लगाए, नेचुरल गैस के एक्सपोर्ट पर पाबंदी लगा दी। उद्योग धंधों में अव्वल टॉप के आठ देशों का समूह था जी एट, इसमें रूस भी शामिल था। बाकी सात देशों ने मिलकर रूस को बाहर निकाल दिया। कुछ समय की मोहलत दी कि Crimea से बाहर निकल जाए, लेकिन रूस ने इस दबाव को अनदेखा कर दिया। दो बरस तक रूस की अर्थव्यवस्था चौपट स्थिति में रही। फिर 2018 में रूस ने जी एट को हमेशा के लिए टाटा कर दिया, लेकिन Crimea पर अपना दावा नहीं छोड़ा। उधर Ukraine को Crimea से हाथ धोना पड़ा, साथ ही उसके लिए एक नई मुसीबत खड़ी हो गई। पूर्वी Ukraine में अलगाववादियों ने एक नया संघर्ष छेड़ दिया। साफ था कि ये सब रूस की शह पर हो रहा है। फिर 2015 में रूस और Ukraine के बीच एक समझौता हुआ, जिसे नाम दिया गया मिन्स्क अग्रीमेंट। इसमें निहित था कि रूस Ukraine से अपनी सेना को पीछे हटाएगा और इसके बदले डॉनबॉस में अलग से इलेक्शन होंगे। मिन्स्क समझौते के बावजूद रूस अपनी तिकड़म भिड़ाता रहा, जिसमें अलगाववादियों को फंड करना, साइबर अटैक वगैरह शामिल थे। इसके अलावा पूर्वी Ukraine के डोनेस्क और लुहंस्क में रूस ने अपनी पपेट सरकार बिठा दी और एक नया नैरेटिव चलाया, वो ये कि Ukraine सिविल वॉर से गुजर रहा है और रूस मध्यस्थता की कोशिश कर रहा है। रशियन स्टेट न्यूज चैनल से ऐसी खबरें चलाई जाने लगी मानो Ukraine में बड़ा धड़ा है जो देश से अलग होना चाहता है, जबकि ये सब कुछ रूस की शह पर हो रहा था।
पुतिन लगातार ये बयान देते रहे हैं कि यूक्रेन और रूस एक ही हैं। यूक्रेन को उन्होंने एक नया नाम भी दिया, होली रस, यानी रूस स्टेट का जन्मस्थान। 2014 और 2021 में वो अपने एक लेख में कह चुके हैं कि रूस और यूक्रेन के लोग दोस्त नहीं बल्कि एक परिवार हैं। हालांकि यूक्रेन के नागरिक पुतिन की इस बात से इत्तेफाक नहीं रखते। 2021 में कराए गए वक्फपोल के अनुसार 70% यूक्रेन वासी नहीं मानते कि रूस और यूक्रेन एक हैं। पुतिन के खिलाफ यह भी तर्क दिया गया कि यूक्रेन रूस की एक कॉलोनी था, जैसे भारत और अमेरिका ब्रिटेन की कॉलोनी थे, लेकिन जैसे सिर्फ इस कारण वो एक नहीं हो जाते, उस प्रकार रूस और यूक्रेन भी एक नहीं हो सकते। लेकिन रूस के लिए इन सब तर्कों के मायने नहीं हैं। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में मकसद पहले तय होता है और उसका जस्टिफिकेशन बाद में। रूस को यूक्रेन में अपने हित दिखाई देते हैं। उसका कहना है कि यूक्रेन में बड़े पैमाने पर रशियन बोलने वालों की आबादी है जो रूस में जुड़ना चाहती है और यूक्रेन की सरकार उनकी आवाज दबाना चाहती है। उसके लिए इतना तर्क काफी है कि वो यूक्रेन के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप करे। आप जानते हैं कि युद्ध के मुहाने पर रूस कितने कदम आगे बढ़ चुका है। वर्तमान में यूक्रेन के बॉर्डर पर रूस के एक लाख तीस हजार सैनिक तैनात हैं। यूक्रेन की राजधानी कीव के पास बेलारूस में तीस हजार सैनिक तैनात हैं। युद्ध की पूरी तैयारी हो चुकी है। फ्रंट लाइन तक मिलिट्री उपकरण और मेडिकल सुविधाएं पहुंचाई जा चुकी हैं। यहां तक कि खून की बोतलें तक भेजी जा चुकी हैं। विशेषज्ञों का मानना है कि एक फुल स्केल इन्वेजन के लिए रूस सत्तर फीसद तैयारी कर चुका है। रूस की मांग है कि पूर्वी यूरोप से नाटो की फोर्स वापस लौटाई जाए, नाटो में यूक्रेन को शामिल ना किया जाए और डॉनबॉस को आजाद घोषित किया जाए। अमेरिका सहित बाकी नाटो सदस्य देश इस मांग को पहले ही ठुकरा चुके हैं। अब पुतिन के पास तीन रास्ते हैं। पहला कि बाहर से यूक्रेन को अस्थिर करने की कोशिश जारी रहे। दूसरा, रूस डॉनबॉस को अपने कब्जे में ले। इस कोशिश को आगे बढ़ाने के लिए रूस डॉनबॉस के नागरिकों को दो लाख पासपोर्ट भी जारी कर चुका है। आज यानी 18 फरवरी दोपहर में ही रूस की संसद ने पुतिन से आग्रह किया है कि वो डॉनबॉस को स्वायत्त घोषित कर दे, मतलब युद्ध के पहले सभी पासों का इस्तेमाल किया जा रहा है। तीसरा और आखिरी ऑप्शन है ऑल आउट वॉर। रूस की तैयारियों से युद्ध के दावों को बल मिलता दिख रहा है। आज ही दोपहर एक खबर यह भी आई कि रूस जल्द ही न्यूक्लियर अभ्यास करने वाला है। यूरोप ने पिछले कई दशकों से एक फुल ऑन वॉर नहीं देखी है, इसलिए यूरोपियन यूनियन और अमेरिका सहित सभी देश रूस यूक्रेन स्थिति पर नजर गड़ाए हुए हैं। अमेरिका पिछले कई हफ्तों से लगातार चेतावनी दे रहा है कि रूस कभी भी यूक्रेन पर हमला कर सकता है। फ्रांस, अमेरिका और जर्मनी के राष्ट्राध्यक्ष पुतिन से बात कर चुके हैं। फ्रेंच राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रों तो पुतिन के साथ बैठक भी कराए। लंबी टेबल में दोनों तरफ बैठे राष्ट्राध्यक्षों की तस्वीर काफी वायरल भी हुई थी। मैक्रों ने रूस का कोविड टेस्ट कराने से मना कर दिया, कारण दिया कि डीएनए गलत हाथों में चला जाएगा और इसके चलते एक बड़ी टेबल लगानी पड़ी ताकि दोनों राष्ट्रपति दूर बैठ सके।
अमेरिका की तरफ से लगातार बयान दिए जा रहे हैं। अमेरिकी राष्ट्रपति बाइडेन की तरफ से एक हड़बड़ी दिखाई दे रही है, मानो कह रहे हो अब हमला हुआ कि तब हमला हुआ। रूस बार-बार कह रहा है कि उसके हमला करने की कोई मंशा नहीं है, वो अपने सैनिकों को पीछे हटा रहा है, लेकिन अमेरिका का कहना है कि इसके उलट संख्या बढ़ती जा रही है। पहले समझा जा रहा था कि इसी हफ्ते रूस Ukraine पर हमला कर सकता है, लेकिन जब ऐसा नहीं हुआ तो अमेरिका ने इसके लिए एक नई थियरी दी है, false flag operation. ये क्या होता है? हमने पहले आपको बताया था कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में मकसद पहले तय होता है और जस्टिफिकेशन बाद में दिया जाता है। तो इसी जस्टिफिकेशन की खोज है false flag operation. गुरुवार यानी 17 फरवरी को अमेरिका के foreign secretary Antony Blinken संयुक्त राष्ट्र की General assembly में पहुंचे। राष्ट्रपति बाइडेन के कहने पर सिर्फ आधे घंटे में उनका यह बयान तैयार हुआ। General assembly में बात करते हुए Blinken ने false flag operation की बात कही। उनका कहना था कि रूस हमले से पहले कोई बहाना ढूंढ रहा है और बहाना ना मिला तो वो खुद हमले की जमीन तैयार करेगा। Blinken ने डिप्लोमेटिक भाषा में जो कहा उसका आशय समझिए। अमेरिकी संकेतों के अनुसार आने वाले दिनों में डॉनबॉस में कब्रें खुद ही मिलेंगी और दावा किया जाएगा कि Ukraine ने लोगों को मारकर कब्र में डाल दिया है या संभव है कि केमिकल अटैक हो, यानी रूस खुद केमिकल अटैक कर दोष Ukraine पर डालेगा। इसके अलावा यह भी संभव है कि ड्रोन से हमला हो और नाम Ukraine का है। अब इन बातों में कितना सच कितना झूठ ये बताना मुश्किल है, लेकिन इस स्तर की पॉलिटिक्स में इससे फर्क भी नहीं पड़ता। अंत में सारा खेल रेटरिक का है, कौन क्या कह रहा है इससे ज्यादा जरूरी है कि कौन क्या कहता दिखाई दे रहा है। इसलिए Blinken के बयान के तुरंत बाद रूस का बयान भी आ गया, जिसमें उसने हमले की बात को नकारते हुए दोबारा अपनी मांगे दोहरा दी। false flag वाली बात को कुछ हद तक बल मिला जब गुरुवार को Ukraine के एक स्कूल पर हमला हुआ। Ukraine ने रूस पर आरोप लगाया कि रूस समर्थित अलगाववादियों ने पूर्वी Ukraine के एक गांव में गोले दागे, जिससे एक किंडरगार्टन स्कूल क्षतिग्रस्त हो गया। युद्ध को लेकर अमेरिका की स्थिति सिर्फ डिप्लोमेसी और बयानों तक सीमित है। अफगानिस्तान से हाथ झुलसा कर लौटा अमेरिका जमीन पर सेना उतारेगा, इसकी कम ही संभावना है। इसलिए वो जोर शोर से इस बात को उछाल रहा है ताकि विदेश मामलों में बाइडेन सरकार एक नए पचड़े में ना फंसे और अमेरिका की और किरकिरी न हो। दूसरी ओर यह भी सच है कि युद्ध के मामले में अमेरिका की छवि निरमा से भी साफ नहीं हो सकती, इसलिए Blinken अपने भाषण में एक बात और नत्थी करते नजर आए। उन्होंने कहा कि हम इस बात से वाकिफ हैं कि पहले भी युद्ध को लेकर संयुक्त राष्ट्र में अमेरिका ऐसे बयान दे चुका है और तब हमारा आकलन गलत साबित हुआ था, लेकिन इस बार हम पूरी तरह आश्वस्त हैं। Blinken का इशारा 2003 की तरफ था, जब इसी तरह कॉलिन पावेल सद्दाम हुसैन को लेकर चेता रहे थे और कह रहे थे कि उनके पास केमिकल वेपन है। इसी बात का बहाना लेकर अमेरिका ने इराक पर हमला किया था और बाद में केमिकल वेपन वाली बात हवा हवाई साबित हुई थी।
Blinken ने अंत में कहा, हो सकता है हम गलत साबित हों, लेकिन बेहतर है कि हम गलत साबित हों, बजाय इसके कि हम बाद में पछताएं कि हमने सही समय पर आगाह नहीं किया। उन्होंने रूस के इस दावे को गलत ठहराया है कि वो सेना वापस ले रहे हैं। Blinken ने कहा कि रूस को साफ शब्दों में ये वादा करना चाहिए कि वो Ukraine पर हमला नहीं करेगा। इस सब बयानों के बीच नई सैटेलाइट तस्वीरों से पता चला है कि Ukraine की राजधानी कीव पर रूस की तैनाती में इजाफा हुआ है। बेलारूस में रूस की सेना तैनात है, जो राजधानी कीव से लगभग 80 मील उत्तर में स्थित है। यहाँ पिपरियात नदी पर रूस ने एक नया पोंटून पुल बनाया बनाया है। आशंका जताई जा रही है कि इस पुल का उपयोग कीव पर हमले के लिए होगा। अमेरिकी अधिकारियों के अनुसार इस पुल के आसपास रूसी टैंकों की भारी मात्रा तैनात है। अमेरिका की हड़बड़ी को देखते हुए ये तो दिखाई दे रहा है कि मामला सीरियस है। 2014 में Crimea को आसानी से अलग कर देने के बाद रूस के हौसले भी बुलंद हैं। सबकी जबान पर सवाल यही है कि क्या युद्ध होगा? इसका जवाब तो भविष्य के तहखाने में जमा है, लेकिन एक शय है जो इस मामले में अधिकतर सही साबित होती है, पैसा। अमेरिकी शेयर मार्केट छोटे-छोटे गोते लगाता दिखाई दे रहा है, जबकि कच्चे तेल के दाम उछाल मार रहे हैं। हालांकि तेल के दामों को लेकर ईरान से कुछ अच्छी खबर आ सकती है। न्यूक्लियर डील मामले पर ईरान ने बयान दिया है कि डील फाइनल होने के काफी नजदीक है, जिसके बाद तेल के दामों में कुछ गिरावट नजर आई। इस पूरे मसले पर हम आपको आगे अपडेट देते रहेंगे दुनियादारी की आगे की किस्तों में। आज की दुनियादारी में बस इतना ही। अब आपसे मुलाकात होगी सोमवार को। अब अपना ख्याल रखिए। शुक्रिया।